जय हिंद, स्वागत है BHAGAT SINGH GK CLASS में। आज हम लोग बात करेंगे वैसे विद्यार्थी के बारे में जो आलस से ग्रसित हैं, जो कल से पढ़ेंगे, कल से पढ़ेंगे, कल से पढ़ेंगे। उनके लिए थोड़ा सा ये संदेश है कि देखिए, पढ़ाई इतना क-, आज के ज़माने में नौकरी इतना टफ हो गया है कि बिना पढ़े लिखे नहीं हो सकता है, और वो साधारण पढ़ाई नहीं चाहिए। आपके जो एग्ज़ाम देंगे उसमें कॉम्पिटिटिव का लेवल आपसे ऊपर है, तो उसको पछाड़ने के लिए आपको दिन रात मेहनत करना पड़ेगा। ये नहीं कि फिर वैकेंसी आएगी तो दो महीना में कर लेंगे, ऐसा नहीं होता है। और किसी खास सब्जेक्ट में अगर आप अच्छे हैं तो ऐसा भी नहीं कि आप एग्ज़ाम निकाल लेंगे, क्योंकि सारा चीज़ में आपको बेटर नहीं, अच्छा होना पड़ेगा, ठीक है। ऐसा नहीं किसी में बेटर हैं तो किसी में बैड हैं, नहीं, आपको अच्छा होना है सभी में। तो इसके लिए आपको रुकना नहीं कि अभी वैकेंसी नहीं है तो पढ़ाई नहीं करेंगे। वैकेंसी आ जाएगी, एग्ज़ाम भी हो जाएगा, आपका नौकरी नहीं होगा, तो क्योंकि जो पहले से पढ़ रहा है वो आपसे आगे है, उसे नौकरी हो जाएगा। अगर पढ़ाई में मन नहीं लगता है तो छोड़ दीजिए, समय और पैसा की बर्बादी ना कीजिए। पैसा और समय से ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि आपके लिए जो घर पे आपके पेरेंट्स हो, परिवार हो, वो आपसे बहुत आशा लगाए रखे हैं कि आज न कल बेटा को बाहर पढ़ा रहे हैं, नौकरी हो जाएगा, बुढ़ापे अच्छे से कटेगा। लेकिन उसका उम्मीद जब टूटता है ना तो बहुत दुख पहुंचता है, ठीक है। आप एक बार एग्ज़ाम नहीं निकालते हैं कोई बात नहीं है, अगले पास आपके पास अगले चांस है, लेकिन आपके जो बूढ़े पेरेंट्स हैं उसका उम्र दस साल घट जाता है, ठीक है। फिर वो एक साल इसी इंतज़ार में रहते हैं कि अच्छा इस बार हो जाएगा। वो अच्छे दिन के बारे में सोचते हैं, आपसे बहुत उम्मीद लगा के रखे हैं। और जब लास्ट में आप जहाँ भी रहें, भागलपुर, पटना, जहाँ भी रहते हो, पढ़ाई कर रहे हो घर से दूर, जब वहाँ से रिटर्निंग आएंगे तो उस दिन ये दिन बहुत याद आएगा कि काश समय रहते पढ़ लेते, कुछ कर लेते। तो जब आप वहाँ से सारा किताब समेट के घर आएंगे तो बड़ा दुख होगा कि समय था कुछ कर लेते, अब क्या करेंगे। तो इससे बढ़िया है कि आप नहीं मन लग रहा है तो पढ़ाई नहीं हो पा रहा है तो छोड़ दीजिए, किसी और चीज़ में दिमाग लगाइए। ऐसा नहीं कि सिर्फ पढ़ाई से ही सक्सेस मिलता है, जिस चीज़ में आपका दिमाग लगे वहाँ लगाइए, वहाँ से आप सफलता प्राप्त कीजिए। क्योंकि अगर आप पढ़ाई में समय काट रहे हैं तीस साल होने का, पैंतीस साल होने का, तो आपके पिताजी या पेरेंट्स या आपके गार्जियन आपसे उतना ही आशा उसका बढ़ते जा रहा है। और ये कब तक बढ़ाएंगे? तो इससे बढ़िया है कि पढ़ के सिलेक्शन ले लीजिए, नौकरी ले लीजिए, ताकि उसका भी बुढ़ापा अच्छे से कट सके। आलसी स्टूडेंट करता क्या है कि मान लीजिए दिसंबर में वैकेंसी आएगा, ठीक है, तो अक्टूबर से पढ़ना स्टार्ट करेगा, और जो विद्यार्थी अगस्त से पढ़ रहा है वो तो आगे ही निकल जाएगा। तो ऐसे आलसी विद्यार्थी चाहते हैं कि दो महीना में एग्ज़ाम निकाल लेंगे, जो चार महीना से पढ़ रहा है उसका क्या? क्योंकि कंपटीशन टफ है, सीट कम है, वैकेंसी उतना आता नहीं है, क्या कहते हैं, ज़्यादा स्टूडेंट भरते हैं, तो उसको आपको पछाड़ना है, तो उसको पछाड़ने के लिए आपको शुरू से लगना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए ये पहाड़ है, ठीक है, आप यहाँ पे साइकिल चला रहे हैं, ठीक, अब ये नहीं कि आप यहाँ से ही पैडल मारेंगे तो ये चढ़ा देंगे, यहाँ चढ़ते चढ़ते दम टूट जाएगा। पहाड़ है, इसको चढ़ाने के लिए आपको यहाँ से पैडल मारना पड़ेगा, लगातार मारना पड़ेगा, आराम भी नहीं, तब जाके आप इस पहाड़ को पार कर पाएंगे। वही है एग्ज़ाम कि अगर आप पहले से तैयारी कर रहे हैं, कंटिन्यू हैं, तो आप ही एग्ज़ाम को फेस कर पाएंगे, क्रैक कर पाएंगे। अदरवाइज आप चाहेंगे कि दो महीना में मैं क्रैक कर दूंगा तो वो होने वाला नहीं है, क्योंकि पहले का एग्ज़ाम और अभी के एग्ज़ाम में बहुत सारा अंतर है। ठीक है, विशेष क्या बात है, यही है कि पढ़ाई कीजिए, मन से कीजिए, नहीं हो पाता है तो छोड़ दीजिए। तब BHAGAT SINGH GK CLASS की तरफ से अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पढ़ाई मन से कीजिए, नहीं करना चाहते हैं तो छोड़ दीजिए, साफ ही छोड़ दीजिए। ठीक है, जय हिंद, जय भारत।